प्यार के सात वचन Dharam Patni का आज का एपिसोड कुछ ज्यादा कहानी में आगे ट्विस्ट एंड टर्न नहीं ले रहा, बस एक छोटा सा टर्न लिया कहानी ने, जो वैसे एक बात बताएं, एक, मतलब एक्सपेक्टेड था ही नहीं ऐसा कोई टर्न, लेकिन वो आज हमें देखने को मिला। लेकिन बाकी कहानी बिल्कुल एज इट इज वैसी ही चली है, कुछ उसमें नया देखने को नहीं मिला। fahmaan khan का जो कीर्ति को लेकर काफी ज्यादा डिप्रेशन का जो फेस है वो बार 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 पता नहीं क्यों हर एपिसोड में रिपीट किया जा रहा है और एक ही चीज ना बार बार चली जा रही है, लगातार एक ही चीज को बार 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 रिपीट कर रहे हैं, जो अब काफी ज्यादा बोरिंग हो रहा है। तो भाई क्या है चीजें, क्या नहीं होना चाहिए, चलिए हम आपको अपनी इस वीडियो में बताते हैं और कहानी भी बताते हैं कि आज Dharam Patni के एपिसोड में क्या हुआ। तो हमें कहानी दिखाई जाती है द-, आ, वहां से जहां पर Ravi हमें कल देखने को मिला कि एक रोज को देखकर मतलब काफी ज्यादा सैड हो जाता है। तभी वहां पे उसके पापा आते हैं और उसके पापा बोल, वो उसके पापा से आ, Ravi ये पूछ, Ravi बोलता है कि पापा आपको पता है कीर्ति अभी यहीं पर ही थी, वो मुझसे चार्जर मांग रही थी, तभी मैंने ये रोज देखा। फिर उसके बाद पापा उसके जो होते हैं Ravi के पापा, वो Ravi को लाके बैठाते हैं, वो बताते हैं कि Ravi का एक प्रोजेक्ट था ऑटोमोबाइल का, वो जो खोलना चाहता था, लेकिन उसके लिए Ravi के पापा ने मना कर दिया। तो Ravi के पापा फिर Ravi को आ, एक वो देते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स देते हैं, उसमें देखने को ये मिलता है कि पी, आ, क्या कहते हैं, कीर्ति के नाम से एक इंडस्ट्री है, उसको वो चालू करने की सोच रहे हैं और उसके ही, और इसके लिए ही वो Ravi के पास आते हैं कि वो पेपर्स को पढ़ के साइन करे ताकि उस पर काम शुरू हो सके। वहीं दूसरी तरफ हमें ये देखने को मिलता है कि Malhaar जो है वो पुलिस स्टेशन में बढ़िया सेल्फी वेल्फी ले रहा है, फोटो वोटो खिंचवा रहा है, क्योंकि भाई साहब वो पुलिस की ड्यूटी है, उसको पुलिस की यूनिफॉर्म मिल चुकी है तो उसको रौब झाड़ेगा। तभी वहां पर क्या होता है कि वो pratiksha के चाचा आ जाते हैं। pratiksha के चाचा को देखते ही वो बोलते हैं कि पता चल गया ना पुलिस की कीमत क्या होती है, पुलिस की वर्दी की कीमत क्या होती है, आ गए ना आखिरकार पुलिस स्टेशन। और फिर वो बोलना शुरू कर देता है, कोई नहीं चा-, अ, मासा जी आपने जो भी किया मैं उसकी आपकी बातों को दिल पे नहीं लेता, मैं मानता हूँ आप बहुत बड़े हो, आप भी बहुत बड़े फेज से गुजर रहे हो, मैं आपको समझ सकता हूँ, लेकिन कोई नहीं आप टेंशन मत लीजिए, आप यहाँ पे सॉरी बोलने क्यों आ गए, ये सब बातें वो अपने मन ही मन में बोलने लग जाते हैं। लेकिन उसके जो चाच वो मासा होते हैं वो Malhaar के पास आते हैं, Malhaar को अच्छे से सुनाते हुए बोलते हैं कि मैं तुझसे माफ़ी मांगू, तुझे लगा भी कैसे, अगर मुझे इस बात से कोई मतलब नहीं कि तू मेरी बात का बुरा तू दिल पे लेगा या फिर घुटनों पे लेगा, मुझे बिल्कुल भी मतलब नहीं, ठीक है। और बात रही यहाँ पे मैं क्यों आया, मैं आया हूँ अपनी बेटी से मिलने, pratiksha से। फिर हमें दिखाया जाता है कि pratiksha जो है वो खाना खा रही होती है जेल में, और जेल में खाना खाते खाते क्या होता है उसके चाचा आ जाते हैं उससे मिलने। अब उसके चाचा जब मिलने आते हैं तब हमें ये दिखाई देता है कि जो उसके चाचा हैं वो बताते हैं कि भाई मैंने वहाँ पे जो होटल वालों से बात की और उन्होंने बोला कि हाँ आप आकर आराम से जो भी आपको जो फुटेज वुटेज लेनी वो आप ले सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस बात को सुनकर कीर्ति और सॉरी pratiksha काफ़ी ज़्यादा खुश होती है, लेकिन वहीं पर क्या होता है, Malhaar थोड़ा सा टेंशन में आ जाता है क्योंकि उसको लगता है कि भाई सही है, क्योंकि मैं तो वहाँ पे दिखा ही नहीं, ना मैं गाड़ी ले जाते हुए दिखा, ना मैंने किसी को मारते मूरते दिखा, मैं कहीं दिखा नहीं तो मैं तो सेफ हूँ, सिंपल सी बात है। और मनी मनु बोलता है कि अच्छी बात है, आप भी देख लीजिए, कोई नहीं, मैं तो वैसे भी नहीं फंसूंगा। लेकिन तभी क्या होता है, तभी उसके चाचा ये बोलते हैं कि उम, वहां पर ना एक लोअर एंगल का कैमरा था, ठीक है, उसके ऊपर पता नहीं क्यों किसी ने बात नहीं की, लेकिन मैंने उस कैमरे की भी मैंने फुटेज मंगवाई है और वो कैमरा क्या है, उस कैमरे से बिल्कुल क्लियर शॉट आएगा उस एक्सीडेंट वाली जगह का। और ये देखना मैं काफ़ी ज़्यादा, मैं सच बताऊं तो मैं देखना है कि भाई वहाँ पे आखिर कौन था, क्योंकि यहाँ पर तेरी जगह नहीं है, तेरी जगह है घर में, और इस स्टेशन में रहने की जगह जो है वह उस गुनहगार की जिसने ये काम किया है, जिसने ये चीज़ की है। उसके बाद क्या होता है, हमें ये देखने को मिलता है कि Malhaar मनी मन में सोचने लग जाता है कि यार ये क्या हो रहा है, मतलब मैं तो इतना ठीक था, मैं तो बिल्कुल सही से जा रहा था, लेकिन अब क्या होगा, अगर चाचा जी ने वो वीडियो देख ली तो मतलब मैं डायरेक्टली फंसूंगा, अब मैं क्या करूँ क्या नहीं, ये बस सब वो सोच रहा होता है। तभी हमें अगले फ्रेम में ये देखने को मिलता है कि Malhaar जो है वो पहुंच जाता है उसके पास, क्या कहते हैं, रघु के पास। और रघु के पास पहुंचने के बाद क्या होता है, हमें ये देखने को मिलता है कि जो उस क्या कहते हैं रघु है और वो क्या नाम है उसका Malhaar है, वो इस बारे में बात कर रहे होते हैं कि किस तरीके से वो आ, अपने आप को इन सब चीज़ों से बचाए, प्लस क्या वो ऐसा करे जिससे वो बच जाए क्लियरली, ताकि ऐसा कुछ ना हो कि भाई वो फंसे वसे कुछ हो, ऐसा कुछ भी ना हो, इसकी वो पूरी पूरी की पूरी तैयारी करने लग जाता है। अब इसके साथ साथ क्या होता है, इसके साथ साथ हमें ये भी देखने को मिलता है कि जो रघु होता है वो एटीट्यूड में आता है, वो पॉइंट मार होता है, वो जैसी आ, क्या कहते हैं उसने किया था Malhaar ने अपनी वो हेकड़ी झाड़ी थी कि भाई देखो मैं तो पुलिस वाला हूँ, तुम कहाँ हो, तुम तो एक मामूली तुच्छ से गुंडे हो, अब तुम क्या ही कर पाओगे क्या नहीं कर पाओगे, ये सब डायलॉग मारा था। सेम डायलॉग उसने क्या कहते हैं रघु ने मारा। अब रघु के डायलॉग सुनकर वो मनी मन में सोच रहा होता है कि यार ये क्या है, मतलब मैंने उसके साथ इतना साथ दिया, इसने मुझे बोला है और सब कुछ मैंने ही किया, अब क्या करे, अभी मुझ पे ही चढ़ रहा है। फिर क्या होता है, रघु बोलता है कि देख तू चाहे कुछ भी कर ले, फंसेगा तू ही, क्योंकि मेरे पास तेरे उस जगह की वीडियो है जहां पे मुझे क्लियरली तू दिख रहा है। दूसरी बात कि pratiksha को तूने बैठने के लिए बोला था गाड़ी में, और तीसरी बात तेरे मासा की पहुंच है तो तू अब खुद ही सोच सकता है कि कहाँ से कहाँ स्टोरी चली जाएगी और तू कहाँ से कहाँ चला जाएगा। लेकिन तब भी चल मैं तेरी मदद कर दूंगा, लेकिन तुझे उसके लिए एक चीज को कुर्बान करना होगा। जैसे ही वो ये बोलता है वैसे ही Malhaar हमें देखने को मिलता है कि Malhaar के पीछे से कोई गन लेकर होता है और वो शूट कर देता है गन को। अब उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि Ravi जो है वो अपने मतलब एक काउच पे बैठा हुआ है और काउच पे बैठे बैठे अपनी और pratiksha की कॉलेज के टाइम की मेमोरीज को स्क्रॉल कर रहा होता है।
तभी उसको वो दिन याद उस दिन की फ़ोटो दिखाई देती है जिस दिन वो जाकर की, कीर्ति को प्रपोज करने वाला था। तो उस दिन की मेमोरीज फ्लैशबैक होती है उसको, वो उस टाइम से देख रहा था कि किस किस तरीके से वो कीर्ति को जाके प्रपोज कर रहा था, क्या-क्या चीज़ें करता था, कितने दिनों तक उसने प्रैक्टिस की थी कीर्ति को प्रपोज करने की, बहुत सारी चीज़ें उसके दिमाग में चलती रहती है एज इट इज़. लेकिन तभी क्या होता है वो उस फ्लैशबैक से बाहर आता है और वो अपनी प्रेजेंट लाइफ में आ जाता है। प्रेजेंट लाइफ में हमें ये देखने को मिलता है कि कीर्ति को फिर से वो इमेजिन कर रहा है कि उसके साथ बैठी हुई है और कीर्ति के साथ मिलकर वो फैमिली प्लानिंग कर रहा है कि बच्चे कितने होने चाहिए, कैसे होने चाहिए, ये सब बारे में बातें कर रहा था। तभी क्या होता है वहाँ पे काव्या आ जाती है। काव्या आ जाती है और काव्या क्या करती है, वो Ravi को बोल रही है कि Ravi की क्या हुआ, किससे बातें कर रहे हो? तो वो ना काव्या को देख के बहुत ज़्यादा डर जाता है कि वो क्यों आ गई, क्योंकि जब भी काव्या या फिर कोई और आता है कीर्ति चली जाती है अकॉर्डिंग टू Ravi. तो इसलिए वो भी डर गया कि देखा तुम जैसी ही आई वैसी कीर्ति चली गई। अब इस बात को सुनकर फिर से काव्या काफ़ी ज़्यादा मतलब ये होता है सैड से हो जाती है कि यार देखो Ravi का क्या हाल हो चुका है, उसको कोई संभालने वाला चाहिए, कोई तो हो जो मतलब Ravi को संभाले। तो मतलब वो अब उस फेज़ में चली जाती है और वो Ravi को बहुत ज़्यादा संभालने की कोशिश करती है, काफ़ी देर तक उसको समझाती है लेकिन वो नहीं समझता, तो फिर चिल्लाती है, जैसे हम लोगों ने नॉर्मली देखा कि चिल्लाओ तो बंदा अपने सदमे से बाहर आ जाता है और बस वो नॉर्मल होता है। वही सेम चीज़ हमें हमने दोबारा देखी। अब वो Ravi को समझा ही रही होती है, तभी क्या होता है कि हमें ये देखने को मिलता है कि Ravi जो है वो बिल्कुल उसका जो तुरंत को तुरंत जो एक मतलब ऐसे होता है एक सीन से दूसरे, एक फ्रेम से दूसरे फ्रेम में, एक फ्रेम में तो दिखा कि Ravi बहुत ज़्यादा सैड है, लेकिन दूसरे फ्रेम में ये देखने को मिला है कि Ravi बहुत ज़्यादा गुस्से में है। तो ये चीज़ थोड़ी सी थी जिसको ठीक किया जा सकता था, लेकिन ये पूरा सीन ही बार-बार रिपीट हो रहा है तो बहुत ज़्यादा ये बोरिंग सीन जा रहा है। मैं बस ये कह सकता हूँ कि फहमान की जो सैडनेस वाली जो ये क्लिपिंग है, सैडनेस वाला जो उनका जो पूरा का पूरा वो है एक्ट, उसके नाम पर ये सीरियल को घसीट रहे हैं करंटली बताऊं तो, वरना इससे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें थी जो हमें देखने को मिल सकती थी। ये दिखा सकते हैं कि pratiksha के चाचा जो हैं वो गए हैं होटल वालों से बात करने गए हैं, वहाँ के हमें कुछ फुटेज दिखा दी जाती, कुछ फुटेज ऐसी दिखा दी जाती कि pratiksha के साथ क्या हो रहा है वहाँ पे पुलिस स्टेशन में। काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई जा सकती थी आज ही के एपिसोड में जितना कंटेंट दिखा उसी में, लेकिन ज़बरदस्ती फहमान के इमोशनल सीन्स, वो अभी भी बेचारी कीर्ति को याद कर रहा है, इन्हीं सब चीज़ों को बार-बार फोर्स करके दिखाया जा रहा है जो बहुत ज़्यादा बोरिंग लग रहा है। सीरियसली इन सब चीज़ों को अब बंद कर देना चाहिए क्योंकि ये बिल्कुल भी वर्थ नहीं है देखने के लिए। अगर इन सब सीन्स को नहीं हटाया गया तो जितनी बची कुची टीआरपी भी आ रही है Dharam Patni की वो भी प्रॉपर खत्म हो जाएगी। तो बस बात यही है कि इस चीज़ को ख़त्म करें तो थोड़ा सा अच्छा लगे देखने में। वेल, आपको आज का एपिसोड कैसा लगा Dharam Patni का हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी तरह Dharam Patni के आने वाले एपिसोड्स के कहानी और रिव्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपसे मिस ना हो हमारा कोई भी लेटेस्ट अपडेट।